Namaste Car और आज हम खड़े हैं इंडियन crossover SUV के सामने, जिसका नाम है Jeep Meridian. 2022 में लॉन्च हुई थी और ये फर्स्ट जनरेशन वेरिएंट आप देख रहे हैं। सिर्फ डीजल में आती है, रेंज शुरू होती है ex showroom thirty three lakh sixty thousand rupees से और top model की कीमत है फोर्टी लाख रुपीज़। और ये top model Overland four by two आप देख रहे हैं, जिसकी कीमत है thirty seven lakh rupees. International market में इसे Jeep Commander भी कहा जाता है। ये सेकंड जनरेशन Compass का एक्सटेंडेड व्हील बेस मॉडल है। India और Brazil में असेंबली होती है मेरिडियन की। stellantis के small wide four by four long wheel base platform पर बनी है मेरिडियन, जिसपे Compass, Ram Rampage, Dodge Hornet और अल्फा रोमियो टोनेल भी बने हैं। इसका डिज़ाइन Grand Cherokee से इंस्पायर्ड है। ये सेवन सीटर SUV है। Four by four all wheel drive system का भी ऑप्शन मिलता है। थर्मो एकॉस्टिक कैबिन इंसुलेशन है, सोलर कंट्रोल ग्लास है, आगे chrome फिनिश दी गई है, काफ़ी अट्रैक्टिव फ्रंट डिज़ाइन है। और ये LED cornering fog lamp, front sensors हैं और ये Jeep signature seven slot chrome grille, front camera, Jeep का लोगो और ये automatic LED projector headlamp DRL के साथ, Jeep performance LED, bonnet पे डिज़ाइन, रेन सेंसिंग वाइपर्स हैं, रूफ रेल्स हैं, सनरूफ है, shark fin antenna, chrome finish है, auto folding electrically adjustable outside mirrors हैं, टर्न इंडिकेटर और कैमरा के साथ। मेरिडियन की badging, chrome finish, 4.7 metre length है, 1.8 मीटर विड्थ है, 1.7 मीटर हाइट है, लगभग 1900 केजी कर्व वेट है और 5.7 मीटर टर्निंग रेडियस है। साइड क्लैडिंग है, डायनेमिक स्टीयरिंग टॉर्क है और ये हैं 18 इंच के diamond cut dual tone alloy wheel, आगे और पीछे डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे। आगे पीछे two thirty five fifty five R eighteen hundred V Bridgestone Dueler H T all season radial tubeless tyres हैं। एलॉयस के बीच में जीप का लोगो और यहाँ से भरेंगे डीजल, कैपलेस फ्यूल फिलर है, डेफ टैंक है। ये पर्ल वाइट कलर आप देख रहे हैं, silver, black, red, blue, grey और ग्रीन कलर का भी ऑप्शन है। आगे एंटी रोल बार के साथ मैकपर्सन स्ट्रट suspension मिलेंगे और पीछे मल्टी लिंक suspension मिलेंगे।
रियर सेंसर्स हैं, पीछे लाइट दी गई है, chrome फिनिश है, स्किड प्लेट है, spare wheel, exhaust tail pipe, Jeep की बैजिंग, रियर कैमरा और ये slim LED tail lamp adaptive brake lights के साथ, rear wiper, spoiler, high mount stop lamp, Overland की बैजिंग, top model में पीछे फोर बाय फोर की बैजिंग आएगी। Frequency selective damping FSD suspension है, hydraulic rebound stopper HRS के साथ हर टेरेन पे स्मूथ राइड के लिए। यूनी बॉडी चैसी है, इलेक्ट्रॉनिक रोल मिटिगेशन है जो हाई स्पीड पे बॉडी रोल होने नहीं देगा। 1300 cc petrol engine में भी आती है मेरिडियन, बट वो India में अवेलेबल नहीं है। सेफ्टी के अंदर six airbags, ABS, CBD, remote keyless entry, hill descent control, all speed traction control system, front seat belt reminder, reversing park assist, parking camera, electronic stability control, hill start assist, 360 degree camera, ISOFIX child seat mounting और टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम जैसे फीचर्स मिलेंगे। jeep life app के थ्रू आप स्मार्टफोन से भी कार के कई फीचर्स एक्सेस कर सकते हैं, जैसे remote door lock unlock, remote light on off, remote trunk unlock, remote horn, towing notification, geo fencing, customer support, stolen vehicle assist, trip analytics, driver analytics, location services, GPS tracking और बहुत कुछ। पीछे का काफ़ी स्टाइलिश लुक है जीप ओवरलैंड का। आइए बूट ओपन करके देखते हैं। पावर लिफ्ट टेल गेट है, तो यहाँ आपको मिलेगी 170 लीटर की boot space. Third row fold करने पर 481 लीटर की स्पेस बन जाएगी। लाइट दी गई है, बूट क्लोज करने का बटन, हुक है, इधर भी लाइट, हुक, नीचे टूल किट, काफ़ी स्पेस, पर जीप का logo, flat fold third row seats, one touch से बूट क्लोज हो जाएगा। आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल कर देखते हैं। नाइन स्पीकर्स का alpine sound सिस्टम मिलेगा मेरिडियन में, हाई पावर एक्सटर्नल एम्पलीफायर के साथ, 80 डिग्री डोर ओपनिंग एंगल है, बॉटल होल्डर, काफ़ी स्पेस, ऊपर भी थोड़ी स्पेस, पावर विंडो का बटन, सुएड फिनिश।
और ये Emperador brown leather upholstery, suede inserts और कॉपर बैकिंग के साथ। तीन एडजस्टेबल हेड रेस्ट हैं, साइड में सुएड फिनिश है, लेदर अपॉल्स्ट्री है बीच में, और ये आर्मरेस्ट पे दो ग्लास होल्डर, सीट के पीछे पॉकेट्स मिलेंगी, सनरूफ है। Sixty forty split folding second row seats हैं, रिक्लाइन, फोल्ड और टम्बल के साथ। Fifty fifty split folding flat fold third row seats हैं रिक्लाइन के साथ, दो एडजस्टेबल हेड रेस्ट हैं, हुक्स हैं साइड में, बॉटल होल्डर, एसी कंट्रोल्स हैं, बॉटल होल्डर, दो एसी वेंट, यूएसबी पोर्ट, नीचे 12 वोल्ट का पोर्ट, और ऐसा दिखता है डैशबोर्ड। थ्री स्पोक स्टेयरिंग है, handle bar, hook, reading light, इधर भी हैंडल बार, हुक। आइए ड्राइवर साइड डोर खोलकर देखते हैं। आगे one touch express up down power window मिलेगी, एल्पाइन के स्पीकर, बॉटल होल्डर, काफ़ी स्पेस, ऊपर भी थोड़ी स्पेस, डोर लॉक अनलॉक करने का बटन, पावर विंडो के कंट्रोल्स, ओ आर ई एम के कंट्रोल, दो मेमोरी सीट के फंक्शंस हैं। आइए फ्रंट पैसेंजर साइड डोर खोल कर देखते हैं। यहाँ पर भी लॉक अनलॉक करने का बटन है, सीट एडजस्टमेंट, स्कफ प्लेट है, tyre pressure information, eight way power adjustable front seats हैं वेंटिलेशन के साथ। यहाँ ओवरलैंड की स्टिचिंग, Dual tone electric horn है, ये पैडल्स, बोनेट खोलने का लीवर, लाइट के कंट्रोल्स, स्वेड फिनिश डैशबोर्ड पे, ये आर्मरेस्ट, इसके अंदर भी काफ़ी स्पेस, दो ग्लास होल्डर्स हैं, थोड़ी स्पेस है साइड में। और ये है जेड एफ का 948 T E nine speed automatic transmission, six speed manual transmission का भी ऑप्शन है। top model में यहाँ पर फोर बाई फोर के बटन्स आएंगे जो अभी नहीं है इसमें। इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक है, वायरलेस चार्जर है, यूएसबी पोर्ट हैं दो। ये dual zone automatic climate control AC, screen off करने का बटन है, वॉल्यूम के कंट्रोल्स हैं, दो एसी वेंट, ये auto start stop off, traction control off, hazard light, park assist के बटन। और ये है 10.1 इंच का U connect touch screen infotainment, support करेगा Bluetooth, wireless Android Auto, Apple CarPlay, navigation, voice command, USB, FM और radio. AC control, navigation, phone, car setting, ये surround view camera, front camera display, कई सारी सेटिंग्स हैं, डिस्प्ले सेटिंग्स, अब डार्क कलर भी सेलेक्ट कर सकते हैं, audio settings, Android Auto, FM radio, driver profiles, notifications, seat ventilation, software updates, Bluetooth, device manager, profile settings, driving assistance, camera setting, navigation setting, rear camera display, ये शानदार डैशबोर्ड की फिनिश, ये soft suede finish, glove box, काफ़ी स्पेस, ये passenger side vanity mirror, auto dimming rear view mirror, reading lights हैं, बूट ओपन करने का बटन है और ये है डुअल पेन पैनोरामिक सनरूफ। और ये driver side vanity mirror, handle bar है इस साइड और ये है लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील, ये फ़ोन, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के कंट्रोल, ये क्रूज़ कंट्रोल, ये वाइपर के कंट्रोल्स, लाइट के control, engine start stop button, steering adjustment और ये है 10.2 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। ये दिखाएगा coolant temperature, fuel level, gear shift indicator, RPM, speed, compass, outside temperature और कई इंफॉर्मेशन, स्पीडोमीटर, एवरेज, रेंज। आइए बोनेट खोलते हैं और देखते हैं Diesel engine. तो ये है 2000 cc inline four cylinder Fiat Multijet 2 JTD turbo diesel engine. 170 horse power है, 350 एन एम टॉर्क है, 0 से 100 की स्पीड पकड़ेगी 10.8 सेकंड्स में, 198 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड है, 15 का एवरेज मिलेगा ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में, 16 का एवरेज मिलेगा मैनुअल ट्रांसमिशन में, 60 लीटर के फ्यूल टैंक से। यही Fiat Multijet 2 diesel engine Compass, Cherokee, Renegade, Alfa Romeo Giulietta, Fiat Ducato 3, Bravo, Sedici, Fremont, Toro, Lancia Delta 3, Chevrolet Cruze, Captiva, Saab 9.5, Cadillac XT4, MG Hector, Tata Harrier, Safari, Suzuki SX4 और एस्ट्रा जे में भी यूज़ होता है।
और ये हिडन लिजर्ड डिज़ाइन और यहाँ विंडशील्ड पे जीप का डिज़ाइन। तो ये था जे टी टी Diesel engine. और ये है top model four by four. इसमें आपको hill hold, four wheel drive low, hill descent control और four wheel drive लॉक के बटन्स मिलेंगे। ट्रांसमिशन के साथ आपको ड्राइव मोड सेलेक्टर, जिसे कहते हैं select terrain traction management system भी मिलता है। उसमें मिलेंगे आपको तीन drive modes, sand, mud, snow और ऑटो। ये top model Overland four by four आप देख रहे हैं। इसमें आप देख सकते हैं ट्रांसमिशन के नीचे आपको ये चार बटन्स मिलते हैं फोर बाई फोर के, और ट्रांसमिशन के साइड में भी एक बटन मिलता है ड्राइव मोड सेलेक्टर। ये सिर्फ top model Overland four by four में ही आएंगे। ये ड्राइव मोड सेलेक्टर बटन, ये hill hold four by four के बटन्स, और पीछे आपको ये फोर बाई फोर की बैजिंग मिलती है। तो कैसे लगी आपको Jeep Meridian Overland four by four, हमें कमेंट्स में बताइए। Thank you.